तो गाइस अभी जिस रास्ते पे हम लोग चल रहे हैं वो एक्चुअली जंगल के अंदर से होके निकल रहा है। दिन का पहला वाटर क्रॉसिंग, रास्ता देखो ऐसा ऐसा ऐसा।
tripura एंटर कर चुके हैं। ये जगह बहुत मस्त है, प्लस हवा, मतलब एक चीज़ हम यहाँ पे मिस कर रहे थे। चलते हैं agartala, agartala जाके देखते हैं कैसा दिखता है हमारा agartala.
तो लेडीज एंड जेंटलमैन हम आ गए हैं Agartala.
A very warm good morning to you all ladies and gentlemen, welcome back to my vlog. चेहरा का स्माइल देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि आज से हमारा ride शुरू है। सीन्स कुछ ऐसे है, बाहर का मौसम थोड़ा थोड़ा ख़राब हो रखा है। अभी फिलहाल मैं हो रहा हूँ रेडी होके अपना सामान को डालना है नीचे अपना बाइक का टॉप बॉक्स के अंदर। ऑलमोस्ट मैं रेडी वेडी हो गया हूँ, बिना टाइम वेस्ट किए निकलते। अभी का टाइम हो रहा है लगभग 6, शार्प 6, निकलते हैं हम।
तो गाइज यहाँ पे हम बाइक पे आ चुके हैं। यहाँ पे मम्मी और पापा आशी तावले हैं। चलो बाहर थोड़ा थोड़ा बारिश भी शुरू हो गया है। आशी है भाई। लेडीज एंड जेंटलमैन ride करते हैं हम शुरू इसी के साथ। मैंने राइट हैंड का ग्लव नहीं लगाया because बारिश हो रहा है। मैं थोड़ा आगे जाके अपना ग्लव्स को सबसे पहले बैग में डालूंगा। यहाँ पे हमारा घर का सामने वाला मंदिर, सबसे पहले मैं अपना गोप्रो को अंदर डाल देता हूँ। मिलते हैं आपको बारिश खत्म होने के बाद।
तो फाइनली गाइस आप देख ही सकते हैं यहाँ पे मैं आ जाऊँ बासब भाई का घर पे। ये यहाँ पे और रेडी शिट, अपना कैमरा बैग गिर गया है। यहाँ पे बारिश का सीन फुल ऑन चालू है, पर क्या है ना गाइस हम रुकने वाले नहीं है, इसी बारिश में हम लोग जाने वाले हैं। बस दिक्कत यही हो गया है कि मुझे गोप्रो को खोल के अंदर डालना पड़ेगा because GoPro पे माइक एडेप्टर है, वो वाटरप्रूफ नहीं होता है। फिलहाल तो सब यहाँ पे रेन लाइनर वाइनर लगा रहे हैं, मैंने भी लगा लिया है। ग्लव्स लगाते हैं फिर निकलते हैं यहाँ से।
तो फाइनली गाइस आप देख ही सकते हो मौसम क्या मस्त होके रखा है। पेड़ पौधा हमारे चारों ओर है वो पूरा ग्रीन होके रखा है। It is looking absolutely mind blowing. अभी का अपडेट मैं आपको दे देता हूँ। हम लोग ऑलमोस्ट बदरपुर के सामने आ गए हैं। टाइम हो रहा है लगभग 7:37। यहाँ पे अभी सबसे पहले मिलेगा हमें सिद्धेश्वरी मंदिर, वहाँ पे प्रणाम करेंगे, फिर निकल जाएंगे बदरपुर के लिए। बदरपुर पे हम लोग प्लान कर रहे हैं ब्रेकफास्ट करने का। अब देखते हैं क्या करेंगे क्या नहीं। अब पहले तो सिद्धेश्वरी मंदिर चलते हैं, वहाँ पे जाके आराम से प्रणाम करते हैं। फाइनली रीच्ड सिद्धेश्वरी मंदिर। चलो यहाँ पे लोग भी कबूतर को खिला रहे हैं, बहुत अच्छा लगा है देख के। यहीं से हम लोग एंटर कर गए हैं बदरपुर। ये यहाँ पे बदरपुर का ब्रिज। आहा क्या मौसम होके रखा है, ना गर्मी ना ठंडा ना बारिश, आय हाय हाय। तो finally guys now it's time to fuel up. ये हमारा पहला स्टॉप, फ्यूल अप करते हैं, आगे के लिए निकल जाएंगे। ढाबा पे जाके रेस्ट वगैरह करेंगे, अभी ज़्यादा देर यहाँ पे रुकेंगे नहीं। चाबी ऑफ कर। तो गाइज यहाँ से नीचे से जाता है हमारा करीमगंज का रास्ता। हम इस रास्ते से जा रहे हैं। इस रास्ते में मैं पहली बार ही जाऊंगा ये सब जगह क्रॉस करते हुए, तो जाके देखते हैं कैसा क्या सीन्स वगैरह मिलता है। बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड होकर बैठा हुआ हूँ। बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं गाइस। आपको मैं बता देता हूँ अभी तक हम लोगों ने ब्रेकफास्ट नहीं किया है। इतने भी सारे दुकान हम लोग देख रहे हैं सब बंद ही आ रहा है, तो सोच रहे हैं जब तक दुकान वुकान खुलेगा नहीं तब तक हम लोग ट्रैवल ही करते रहेंगे। जब हमें पहला दुकान दिख जाएगा खुला हुआ तब ब्रेकफास्ट कर लेंगे। और सबसे पहले तो अभी हमें assam का बॉर्डर से निकलना है, निकल के tripura घुसना है। उसके लिए मैं सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि मैं tripura में फर्स्ट टाइम जा रहा हूँ और वो भी बाइक लेके जा रहा हूँ, तो लाइक आप समझ ही लो। और अपना सिनेमैटिक का सारा कैमरा मेरा बैग के अंदर है, जहाँ पे हम लोग खाने के लिए रुकेंगे वहीं पे हम लोग फिट विट कर लेंगे।
तो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, टाइम हो रहा है लगभग 8:45। लगभग हम लोगों ने 65 किलोमीटर जैसा क्लॉक कर लिया है। यहाँ पे फिलहाल हम लोग रुके हुए हैं एक छोटा मोटा ढाबा पर, ब्रेकफास्ट कर रहे हैं। और हवा जो चल रहा है ना भाई, ये वेदर लाइक ride करने के लिए सबसे परफेक्ट वेदर है। अभी सुन रहा हूँ कि सामने हमें ख़राब रास्ता मिलने वाला है, तो ख़राब रास्ते में क्या होने वाला है क्या नहीं वो तो खैर भगवान जाने। अभी फिलहाल यहाँ पे आराम से बैठ के हम लोग ब्रेकफास्ट करते हैं। एंड गाइज ये अपना गोप्रो का हालत कुछ ऐसा है, कीचड़ वीचड़ उछल के लग गया है इस पर, इसे साफ करना पड़ेगा अभी ride शुरू करने से पहले। बारिश आ गया तो इसे भी बंद करके रखना पड़ता है हमें बैग के अंदर।
तो finally guys we have done with our breakfast और अभी वापस से बारिश शुरू हो गया है। पता नहीं भाई हम लोग जब भी निकलते हैं तब बारिश शुरू हो जा रहा है। हे सूरज देवता, आपका रोशनी रखना हमारे ऊपर जब तक हम agartala पहुंच जाए। <laughs> इसी के साथ गाइस रोशनी निकल आया है, धूप निकल आया है एक्चुअली। और अभी से खराब रास्ता थोड़ा बहुत शुरू हो गया है। इतना देर हमें बहुत मस्त वाला रास्ता मिला और तब बारिश हो रहा था, मेरा गोप्रो बैग के अंदर था तो मैं आपको कुछ दिखा नहीं पाया। अभी आप बोलोगे कि गोप्रो तो वाटरप्रूफ है तो वो आप लगा के क्यों नहीं चला रहे हो। मेरा जो माइक एडाप्टर है वो वाटरप्रूफ नहीं है। गोप्रो भले ही वाटरप्रूफ हो पर माइक एडाप्टर जो है वो वाटरप्रूफ नहीं है। अभी का सीन कुछ ऐसा है, हम लोग चुराईबाड़ी से और 20 किलोमीटर दूर है, 20 किलोमीटर चल जाएंगे तो चुराईबाड़ी मिल जाएगा। यहाँ पे टाइम हो रहा है 9:53, मैप भी बिठा दिया है यहाँ पे। यहाँ से हमें लेना है राइट फॉर चुराईबाड़ी। चुराईबाड़ी में जाके अगर देखा वेदर ठीक रहा तो मैं नीचे वाला माउंट है उसमें भी गोप्रो बिठाऊंगा, पीछे एक माउंट बिठाया है उसमें भी गोप्रो बिठाऊंगा, तो आपको लाइक सिनेमैटिक तो तबाही वाला मिलने वाला है। यहाँ पे छोटा वाला रास्ता शुरू हो गया है तो हमारा स्पीड भी थोड़ा कम जाएगा। ओ भाई मस्त रास्ता है भाई, मस्त रास्ता है। तो गाइस अभी जिस रास्ते पे हम लोग चल रहे हैं वो एक्चुअली जंगल के अंदर से होके निकल रहा है और बीच में हमें वाइल्ड एनिमल्स भी मिल सकता है। दिखेगा तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। हाथी वगैरह तो यहाँ पे बहुत ही कॉमन है, अभी मैंने जितना तक सुना है। रास्ता भी बहुत ही सही है ये वाला, पहाड़ टाइप, ज़्यादा कर्वी भी नहीं है, ज़्यादा स्ट्रीट भी नहीं है। एंड एक्चुअली ये सब रास्ता बेस्ट रास्ता है ट्रैवल करने के लिए because इन सब में नींद कम आता है। और adventure 390 का ये एक फ़ायदा है कि बिना क्लच का इसका गियर चेंज हो रहा है, तो क्लच पकड़ने का कोई ज़रूरत ही नहीं है। ऐसे ही जा रहे हैं, ऐसे ही जा रहे हैं, अप शिफ्ट डाउन शिफ्ट जब जो चाहिए वो कर रहे हैं हम लोग बिना क्लच दबाए। ओए होए होए, क्या लवली लवली रोड्स है ये।
दिन का पहला वाटर क्रॉसिंग, ओए होए ओए होए, पहला वाटर क्रॉसिंग क्रॉस करते ही दूसरा वाटर क्रॉसिंग आ गया है। <laughs> ओहो ओहो, साइड से निकलना पड़ेगा। ओह इजी इजी, नहीं और नहीं है। <laughs> चलो कोई नहीं, अभी चुराईबाड़ी पहुंच जाएंगे 1 किलोमीटर बाद। फिर चुराईबाड़ी कैसा है क्या नहीं वो मुझे भी देखने का बहुत मन है, तो मैं भी देखूंगा, आपको भी दिखाऊंगा। हाँ, फिलहाल यहाँ पे थोड़ा बहुत ख़राब रास्ता शुरू हो गया है, पर क्या क्या है ना कि हमारे पास एडवेंचर बाइक है जो कि इन सब रास्तों के लिए बना हुआ है। तो फाइनली गाइस हम लोग चुराईबाड़ी पहुँच गए हैं। तो गाइस यही है चुराईबाड़ी हमारा, इतना ज़्यादा कुछ खास वास नहीं है, जस्ट चेकिंग था पीछे। यहाँ पे एक ब्रिज वगैरह बन रहा है।
ये जो ख्वाहिशें जोड़े मुझको तेरे से, ना हो ना कभी जुदा। ये जो कोशिशें तोरे सारे बंदिशें, छूटे ना साथ तेरा।
ठीक है। इस जगह का नाम क्या है? बागबसा। तो गाइज यहाँ पे हम लोगों ने बागबसा पे एक छोटा मोटा ब्रेक लिया है। यहाँ से जाने से धर्मनगर का रास्ता है, हम लोग निकल जाएंगे यहाँ से। तो अब निकलते हैं, थोड़ा हाइड्रेटेड हो गए हैं, आप बैठ जाओ पहले। Let's start our journey once again. चलो तो फिर चलते बाय। यहाँ पे 2-3 अपना भाई लोग मिल गए थे, हमें आके पूछ रहे थे कि चैनल का नाम क्या है वगैरह वगैरह, तो उन लोगों को बता दिया है। सब्सक्राइब कर देना और अपने आप को यहाँ पे भी देख लेना। <laughs> भाई साहब रास्ता मानना पड़ेगा भाई लोग, बहुत मस्त रास्ता है। वैसे मैं बता दूँ, नीचे हम लोगों ने एक गोप्रो माउंट बिठा दिया है, उसका सिनेमैटिक तो आपने देख ही लिया होगा। अभी फिलहाल हम लोग सीधा सीधा बढ़ रहे हैं। यहाँ पे एक चर्च भी है। वैसे मैं बता दूं कि हम लोग tripura एंटर कर चुके हैं। फॉर the first time मैं tripura एंटर किया है, वो भी बाइक पे। एंड देखेंगे जाके कैसा क्या है क्या नहीं है। वैसे तो यहाँ पे बारिश का मौसम बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही मस्त सा वेदर है, क्रूज करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, आराम से क्रूज कर रहे हैं हम लोग। तो गाइस फिलहाल तो हम लोग tripura एंटर कर चुके हैं और यहाँ पे हमें पहाड़ी वाला रास्ता मिल चुका है। रास्ता कंडीशन भाई लाजवाब है अभी तक का। यहाँ पे फिलहाल हम लोगों ने एक छोटा मोटा ब्रेक लिया है for photo shoots and all. यहाँ पे फोटोशूट वगैरह कर रहे हैं। मैंने मेरा रेन लाइनर वगैरह सब कुछ खोल के रख दिया है। यहाँ पे थोड़ा बहुत फोटोशूट वगैरह ले रहे, फिर निकल जाएंगे यहाँ से agartala के लिए। और उससे पहले आप यहाँ का 2-3 सीन्स चेक कीजिए।
तो भाई लोग यहाँ पे 2-3 सिनेमैटिक लेने के बाद हम वापस से निकल गए हैं। यहाँ पे आप पहाड़ी का पेड़ देख सकते हो, बनाना का ट्री देख सकते हो, बहुत मस्त जगह है भाई लोग, बहुत सही जगह है। रास्ता देखो ऐसा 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 जाके, लेकिन भाई एक चीज़ मानना पड़ेगा, गर्मी भी बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, एक्सेस गर्मी है यहाँ पे। अभी फिलहाल नेक्स्ट जो भी हमें टाउन मिलेगा वहाँ पे रुक के हम लोग फिर से एक पानी का ब्रेक लेंगे, कॉज सब छोटे छोटे दुकान पे कैश के अलावा कुछ लेते नहीं है हमारे पास, और कैश है नहीं, बड़ा नोट है वो तो खैर कोई लेता ही नहीं है। अभी का टाइम हो रहा है 12:26 और हम लोग कुछ इस तरह के लोकेशन पे पहुंच चुके हैं। यहाँ पे लेने वाले हैं एक छोटा मोटा पानी का ब्रेक सबसे पहले, फिर हमारा जर्नी वापस से कंटिन्यू करेंगे। रास्ता तो भाई लाजवाब है। यहाँ पे थोड़ी देर के लिए रेस्ट कर लिया हम लोगों ने। Now it's time to pack up everything and start the journey. यहाँ पे फिलहाल हम लोगों ने हमारा जो रेनकोट है उसे भी हम लोगों ने पैक कर लिया है साइड पे। और this is the road, बहुत ही मस्त सा रोड है यहाँ का, lovely road man, lovely road. निकलते हैं चलो। तो गाइज यहाँ पे हम लोग कुछ इस तरह के लोकेशन पे पहुंच गए हैं। बहुत ही मस्त सीन है पीछे, और हमारे इस तरफ है एक स्कूल, स्कूल के सामने हम लोग हैं। क्या मस्त लोकेशन पे ये स्कूल है, हाय हाय हाय। और बाइक फिलहाल वहाँ पे हम लोगों ने पार्क कर दिया है। बहुत मस्त सीन है यहाँ का, बहुत ही मस्त सीन है। कैसा लग रहा है बासब भैया?
भाई हवा अच्छा लग रहा है मेरे को, इतना हवा।
हाँ भाई मस्त हवा दे रहा है ज़्यादा।
हम लोगों ने तो सोचा था कि silchar से पूरा हमें बारिश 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 ही मिलेगा, तो बारिश के बाद अभी इतना गर्मी, अभी हवा इसीलिए अच्छा लग रहा है बहुत।
हाँ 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 भाई वो मस्त है।
और जगह भी बहुत।
हाँ ये जगह बहुत मस्त है, प्लस हवा मतलब ग्रीनरी भी भरा हुआ है और हवा तो लाइक दिल को छू रहा है। तो यहाँ पे अभी हम लोग और 5-10 मिनट के लिए बैठेंगे। एक चीज़ हम यहाँ पे मिस कर रहे थे, it is a bottle of water. एक बोतल पानी ले लेते तो बेहतर होता। वहाँ पे हम लोगों ने पानी वानी पी लिया था। अभी यहाँ से लगभग 80 किलोमीटर जैसे बाकी है, तो शुरू करेंगे ride अभी 5-10 मिनट में, फिर पहुँचते हैं agartala.
With him, but I wish you were holding me. You wish you were holding me. Isn't it something? Whenever you touch him, you don't feel nothing. Isn't it something? How quickly your honesty.
So guys अभी का टाइम है 3 और हम लोग पहुंच गए ambasa. यहाँ पे फिलहाल हम लोगों ने कर लिया है अपना lunch and now we are good to go. यहाँ पे अभी बासब भैया चलाने वाले हैं बाइक, कॉज मैं अभी बहुत ही टायर्ड हो गया हूँ। चलते हैं agartala, agartala जाके देखते हैं कैसा दिखता है हमारा agartala. फर्स्ट टाइम जा रहा हूँ तो समझ ही सकते हो कितना एक्साइटेड होकर बैठा हुआ हूँ। Let's go.
तो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, हम आ गए हैं agartala. ये एक्चुअली agartala का बाईपास है और बासब भैया ने चलाया है 80 किलोमीटर। उसके बाद अभी फिर से मैं आके बैठा हूँ बाइक पर। अभी फ़िलहाल मैं जा रहा हूँ बासब भाई का रूम पर। यहाँ पे बासब भाई का रूम भी है जहाँ पर ये रहते हैं, ऑफिस का रूम है एक्चुअली। एंड उनका जो रूम है यहाँ से और 15-20 किलोमीटर दूर है, तो चलते हैं आराम से। बहुत मज़ा आया है इस ride पे एक्चुअली। कल तो हम निकल के पूरा agartala का आसपास जितने सारे लोकेशन वगैरह है वो सब एक्सप्लोर करेंगे, तो बहुत ही मज़ा आने वाला है, बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो गाइस पता नहीं यहाँ पे शायद कुछ फेस्टिवल वगैरह हुआ होगा कुछ दिन पहले, और अभी फिलहाल हम लोग इन सब छोटे छोटे गलियों से होते हुए जा रहे हैं रूम तक। बासा भैया मुझे गाइड कर रहे हैं। अभी का टाइम ऑलमोस्ट है 5:04। हम लोगों ने हमारा जर्नी शुरू किया था almost 7। Finally guys we made into Basab Das room. यहाँ पे बाइक हम लोगों ने पार्क कर दिया है। बाइक का हालत तो आप देख ही सकते हो, एकदम खराब होकर रखा है। अब बस रूम पे चलते हैं, रूम पे जाके फ्रेश होते हैं। ओह बहुत टायर्ड हो गए हैं। बीच बीच में अपना गोप्रो का SD card error भी आ रहा था। इस गोप्रो में फर्स्ट टाइम आया, पता नहीं क्यों पर आ गया है, वो भी राइट को ही होना था।
तो लेडीज एंड जेंटलमैन, मैं रूम पे आके नहा धोआ के फ्रेश हो गया हूँ। Now it's time to sleep. बहुत टायर्ड हो गया हूँ आज, बहुत लंबा जर्नी करके आए हैं हम लोग, अप्रॉक्स 300 किलोमीटर का जर्नी। कल हम लोग निकलने वाले हैं पूरा agartala को एक्सप्लोर करने, तो कल का vlog is going to be a तबाही वन। मिलते हैं कल इसी के साथ। उम्मीद करता हूँ आपको छोटा सा व्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले व्लॉग में। This is Ketan signing out from KP vlog Silchar.